तो दोस्तों, मैं doctor Kiran Chotaliya, I am a dermatologist and hair transplant surgeon from Urban Skin and Hair Clinic, Pune branch. तो दोस्तों, laser hair removal means जो लेज़र लाइट है वो बालों को कैसे परमानेंटली रिड्यूस कर देती है उसके बारे में अभी जानने की कोशिश करते हैं। तो लेज़र जो होता है वो एक लाइट का बीम होता है, इसमें बहुत सारे लाइट के रेज हो एक ही जगह पे एक ही डायरेक्शन में जाते रहते हैं। तो लेज़र जो होता है वो बहुत सारे लाइट्स के beams होते हैं जो डायरेक्टली एक एनर्जी है वो लाइट के रूप में वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करती रहती है। जब भी वो लेज़र के अपर्चर से में से बाहर निकलते हैं तो वो हीट प्रोड्यूस करती है। आपको भी पता है कि अगर काले कपड़े पे सूरज की लाइट गिरे तो वो गर्म हो जाता है और वाइट कपड़ा नॉर्मल कलर रखता है, ये सबको पता है। तो सेम जो लेज़र में जो मशीन्स होती है, एक पर्टिकुलर wavelength जो सनलाइट की विजिबल लाइट की होती है वो यूज़ करती है, वो काले कलर को डैमेज करती है, उसको हीटअप करना चालू करती है। तो अपनी जो स्किन का स्ट्रक्चर होता है, अगर आप इसको क्लोज में देखोगे तो अपना जो बाल होता है उसका रूट पूरा ब्लैक कलर का होता है। तो जब भी हम लेज़र की लाइट इसके ऊपर थ्रो करते हैं तो लेज़र लाइट अंदर ट्रांसमिट होती है अप टू वन और टू सेंटीमीटर, और जो बालों का जो रूट होता है, जो काला कलर का एरिया होता है, उसको हीट अप करना चालू करता है। वहाँ पे जो वहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल होता है, मेलानिन नाम का काला जो पिगमेंट होता है, वो हीट होना चालू होता है। उससे क्या होगा, उसका ब्लड सप्लाई से लेके स्टेम सेल से लेके सारा स्ट्रक्चर वो धीरे धीरे गर्म होके जल जाएगा। अब आपको वो भी पता है कि जैसे सनलाइट है वो सफ़ेद कलर को कुछ नहीं करती, काले कलर को ही ज़्यादा हीट करती है। तो सेम इसमें बाकी के स्ट्रक्चर्स को लेज़र की लाइट से डैमेज नहीं होगा, उसकी wavelength अलग होती है, हम सिर्फ काला कलर को गर्म करने वाली wavelength का यूज़ करते हैं। तो लेज़र टेक्नोलॉजी ऐसे बालों को ही सिलेक्टिवली डैमेज करती है, बाकी स्किन को बिना डैमेज किए। तो ये होता है लेज़र कैसे काम करता है।